हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो welcome to my channel editing with Mani. तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ये जो टिकटॉक पे इस तरह की उर्दू शायरी वाली जो पोस्ट होती है बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है, ये आपने किस तरह से क्रिएट करनी है, बहुत आसान तरीका है। वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको हर चीज़ समझ आएगी। आपने सबसे पहले पिक्सल ऐप एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ये आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ये जो टेक्स्ट है सामने, आपने इसको क्लिक रहने देना है। ये ऊपर से आपको डिलीट वाला ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है, इसको यहाँ से डिलीट कर देना है। सिंपली आपने ऊपर से थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ से आपने इमेज साइज़ के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने टिकटॉक वाला साइज़ जो है वो यहाँ पर रखना है। तो हम यहाँ पे पहले वाले में इस पर आपने कर देना है नाइन, इस सेकंड वाले पे आपने कर देना है सिक्सटीन, इसको आपने कर देना है ओके। तो ये जो साइज़ है ये आपका टिकटॉक वाला साइज़ यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इसके बाद आपने सबसे नीचे आपको ऑप्शन नज़र आ रही होगी, यहाँ पर आपने चौथी ऑप्शन ये जो आपको नज़र आ रही है आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपने कलर वाली ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपने ऊपर वाला कलर सेलेक्ट करना है और नीचे से आपने इसको ब्लैक कलर पे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपने इसको यहाँ से डन कर देना है। इसके बाद आपने सबसे लास्ट में ये नीचे ऑप्शन नज़र आ रही है, आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको एक ऑप्शन नज़र आ रही होगी नॉइज़ की, आपने इस पर क्लिक कर देना है और इसको यहाँ से इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपने जो इसका ये जो अल्फ़ा है इसको आपने तकरीबन 88, 90 इसके करीब रख लेना है, ठीक है। मैं इसको यहाँ पे 90 के करीब कर लेता हूँ। इसको आपने यहाँ से डन कर देना है। यहाँ पर इतना सिर्फ हमारा जो बैकग्राउंड है वो रेडी हो चुका है। इसके बाद आपने क्या करना है, आपने सबसे ऊपर ये जो प्लस का आइकॉन है आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपने टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपने इसको ऐसे सेंटर में ले आना है और यहाँ पर आपने अपनी कोई भी जो पोइट्री है आपकी वो यहाँ पर आपने लिख लेनी है। तो मैंने यहाँ पर एक पेस्ट करके रखी हुई है, मैं इसको यहाँ पर ओके कर देता हूँ। अब आपने इसको सेट किस तरह करना है, आपने सबसे पहले तो इसको ऐसे ड्रैग करना है, ठीक है, ये टू लाइन्स में हो जाएगी। इसके बाद नीचे से आपने ये ए वाली ऑप्शन पर आना है और यहाँ से आपको एक ऑप्शन नज़र आएगी साइज़ की, आपने इस पर क्लिक करना है और इसको आपने छोटा बड़ा कर लेना है, ठीक है। मैं फ़िलहाल इसको छोटा कर लेता हूँ, अभी मैं बताता हूँ कि आपने इसको सेट किस तरह करना है। इसके बाद आपने इसको डन कर देना है।
यहाँ से आपने एक ऑप्शन है आपके पास फाउंड वाली, ये वाली, आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपने माई फाउंड पे आ जाना है। तो यहाँ से मैंने एक उर्दू वाला यहाँ पर अपना एक फ़ॉन्ट जो है जमील नूरी नस्तलीक रेगुलर, ये आपने गूगल पे गूगल से डाउनलोड करके इसके अंदर आपने ऐड कर लेना है। अगर आपको ऐड करना नहीं आता तो आप मुझे कमेंट में बता दीजिएगा, मैं आपको इस पर भी वीडियो बना दूंगा। आपने इसको सिलेक्ट कर लेना है और इसको नीचे से आपने ओके कर देना है। तो आप ये देख सकते हैं कि जो हमारी जो वर्डिंग है वो बहुत अच्छे फ़ॉन्ट में हो चुकी है। इसके बाद आपने दोबारा से साइज़ वाले ऑप्शन में जाना है और आपने इसका जो साइज़ है वो थोड़ा सा बढ़ा देना है। ये देख सकते हैं जैसे कि मैं बढ़ा रहा हूँ, तो हमने इसको यहाँ पर इस तरह से रख लिया, ठीक है। इसके बाद आपने इसको कर देना है डन। नीचे थोड़ा सा ड्रैग करेंगे, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन नज़र आएगी अलाइन की, ठीक है, ये वाली, आपने इस पर क्लिक करना है और इसको आपने सेंटर पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपने इसको यहाँ से डन कर देना है और इसके बाद आपने दोबारा से ड्रैग करके यहाँ पर एक ऑप्शन नज़र आएगी आपको कलर की, आपने कलर पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपने थोड़ा सा नीचे की साइड पे देखेंगे तो आपको ये यहाँ पे टेक्स्ट नज़र आ रहा होगा। आपने इसको ऐसे सिर्फ नीचे वाले जो लाइन है उसको आपने सेलेक्ट कर देना है। फिर ऊपर से आपने यहाँ से इसको एक कलर दे देना है दूसरा। यहाँ पे मैं ड्रैग करूँगा तो यहाँ पे बहुत सारे कलर्स आ रहे हैं, तो आप इसको ये वाला एक कलर दे दें, ठीक है। इसके बाद आपने इसको यहाँ पे डन कर देना है। इसको जहाँ पे भी आपने सेट करना है ऊपर आप इसको कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आ रही होगी रिलेटिव पोजीशन की, आपने इस पर क्लिक करना है और सबसे जो ऊपर जो सेंटर में ऑप्शन है इसको आपने क्लिक कर देना है, ये खुद ही एडजस्ट हो जाएगा। इसके बाद आपने इसको डन कर देना है। ऊपर से आपने फिर से प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करना है। यहाँ से आपने फ्रॉम गैलरी पे जाना है और यहाँ से आपने अपना कोई भी एक पीएनजी जो कि आप पिंटरेस्ट एप्लीकेशन है उसके अंदर से आप इसको डाउनलोड इजी कर सकते हैं, जो भी आप चाहें। तो मैं यहाँ पर एक ये इस तरह का पीएनजी यहाँ पर ऐड करना चाह रहा हूँ। इसके बाद आपने ये सेंटर वाले ऑप्शन में क्लिक करना है, यहाँ से आपने ड्रैग करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आएगी इरेज कलर की, आपने इस पर क्लिक करना है। आपने इसको यहाँ पे इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको नीचे ये एक ऑप्शन नज़र आ रही होगी, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने इसको ब्लैक पे रहने देना है और इसको आपने नीचे से यहाँ पर टिक वाले पे क्लिक कर देना है। इस तरह जो इसका बैकग्राउंड का जो कलर है वो रिमूव हो जाएगा। इसके बाद आपने इसको यहाँ से डन कर देना है क्लिक पे और इसको आपने जितना भी जहाँ पे भी आप इसको एडजस्ट करना चाहें अच्छे तरीके से इसको यहाँ पर आप कर सकते हैं। साइज़ अपने मुताबिक आप रख लीजिएगा जो भी आपको अच्छा लगे। तो इतना भी हमारा काम यहाँ पर ओके हो चुका है। इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने दोबारा से प्लस पे जाना है, यहाँ से आपने फ्रॉम गैलरी पे जाना है।
और यहाँ से आप अपना कोई भी एक मोनोग्राम जो है चैनल का या जो भी आपका नाम है सिग्नेचर वगैरह वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पर अपने चैनल का लोगो बना हुआ है सिग्नेचर, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर दूँगा, ठीक है। तो आप भी अपना नाम वगैरह यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो ये भी बहुत आसान तरीके से पिक्सल ऐप पे बन जाता है। कहेंगे तो मैं आपको इस पर भी वीडियो बना दूंगा एक, ठीक है। तो इतना करने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर एक ऑप्शन नज़र आ रही होगी, आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको नीचे एक ऑप्शन नज़र आ रही होगी ये वाली, आपने इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपने ऊपर से इन तीनों को ऐसे टिक कर लेना है और नीचे से आपने ये मर्ज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और इसको यहाँ से आपने ओके कर देना है। ये पूरी जो आपकी जो फ़ोटो है वो मर्ज हो जाएगी, ठीक है। इसको इतना करने के बाद आपने ऊपर से ये सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपने सेव एज इमेज पे जाना है और इसको यहाँ पर जो कस्टम है आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपने अल्ट्रा पे क्लिक करना है और इसको आपने सेव टू गैलरी कर लेना है। यार वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप लोगों को यहाँ पर मिलती रहेंगी।